देखो, अभी तक हमने इस चैप्टर में हाइड्रोकार्बन्स पढ़ चुके हैं, उसके बाद फिर हेलो एल्केन्स पढ़ चुके हैं, उसके बाद हमने अल्कोहल्स भी पढ़े हैं। आज हम पढ़ने जा रहे हैं Aldehyde एंड कीटोन। देखो, और कार्बोक्सिलिक एसिड भी आज निपटा लेंगे। तो हम पहले स्टार्ट करते हैं Aldehyde से। Aldehyde में ना पहले देखते हैं फंक्शनल ग्रुप। जो फंक्शनल ग्रुप होता है वो होता है C double bond O H, ठीक है। इसे हम ऐसे भी लिख देते हैं सी एच ओ। Aldehyde में जो फंक्शनल ग्रुप है इसकी खास बात ये होती है कि ये कहाँ मिलेगा, हमेशा एंड पे मिलेगा, या तो फर्स्ट में या लास्ट में, यानी कि जहाँ ये शुरू होता है, जहाँ ये होगा ना वहीं से स्टार्टिंग हो जाएगी काउंटिंग। इसमें अगर हम इसका जनरल फॉर्मूला देखें तो यह आता है C N H two N plus one and C H O. यहाँ पे एन की वैल्यू जीरो से शुरू होती है, zero one two and so on, ठीक है। अब इसके लिए जो सफिक्स आता है, ये प्रीफिक्स नहीं लगेगा इसमें, सफिक्स आएगा ए एल। क्या आएगा सफिक्स इसमें, ए एल। जब हम इसमें फर्स्ट मेंबर निकाले फाइंड करेंगे तो एन की वैल्यू जीरो रखी जाएगी। फिर एन को जीरो रख दो तो सी जीरो, ठीक है, C zero H two into zero zero plus one H one, तो क्या आ जाएगा एक एच और सी एच ओ, ये आ जाएगा फर्स्ट मेंबर। अगर इसे सही करके लिखे तो ऐसे लिखा जाएगा H C double bond O H. इसका जो I U P A C name होता है, क्योंकि एक carbon है तो methane plus al, methane plus al. अगर किसी को इस एन में दिक्कत है कि ये डबल बॉन्ड आ गया तो डबल बॉन्ड carbon carbon के बीच में दिखाता है, यहाँ तो दूसरा carbon ही नहीं है तो इसलिए एन रहेगा। और ये तो फंक्शनल ग्रुप है, ये है ए एल, ठीक है। तो इसका नाम ई और ए कैंसिल हो जाएगा, नाम क्या आ जाएगा methanal, M E T H A N A L, methanal. और इसका जो कॉमन नेम है ये तुम्हें याद रखना पड़ेगा, formaldehyde, F O R M A L D E H Y D E, formaldehyde, ठीक है। कोई पैटर्न नहीं होता, ऐसे ही याद रखना पड़ेगा। तो पहला मेंबर एच सी एच ओ ऐसे लिखा जाएगा और उसका नाम होगा methanal I P C name और common name formaldehyde. Second member के लिए एन को वन रखोगे और यहाँ पे आ जाएगा C H three, C H three C H O. अगर हम इसे एक्सपैंड करके लिखेंगे तो ऐसे लिखा जाएगा C H three C H O, ये आ गया। अब क्योंकि दो carbon है तो इसका नाम हो जाएगा ethanal, E T H A N A L, ethanal. और इसका कॉमन नेम होता है acetaldehyde, A C E T A L D E H Y D E, acetaldehyde. अगर इसमें थर्ड मेंबर देखा जाए तो ये आ जाएगा C two H five C H O. भाई देखो इसमें एन को टू रख दो तो सी टू एच फाइव आ जाएगा, तो ये आ गया C two H five C H O. ठीक है, अगर इसे हम एक्सपेंड करके लिखेंगे तो क्या लिखा जाएगा, C H three C H two C H O. ठीक है, अब इसका नाम क्या लिखा जाएगा, तीन carbon है, propanal, P R O P A N A L, ठीक है, प्रोपेनल। ठीक है, कॉमन नेम इसका रहने दो, बस कॉमन नेम दो ही याद रखना है इसके। अब इसमें अगर फोर्थ मेंबर आ जाए तो क्या हो जाएगा, C three H seven C H O, वो क्या हो जाएगा, सी तीन ये आ गए, चार ये आ गया, कितने चार carbon है, तो नाम होगा इसका I U P C name butanal, B U T A N A L, butanal. ठीक है, अब इसमें ना थोड़ी सी नेमिंग और आ जाते हैं। ये तो मेंबर्स हो गए शुरू के दो तीन चार बता दिए मैंने। अब अगर इसमें हम ना ऐसे लिखते हैं कोई compound C H three C H C H three and C H O, अब ये थोड़ा सा अलग नाम हो गया, तो इसमें ना नंबरिंग यहाँ से होगी वन टू थ्री, तो इस कंपाउंड का नाम होगा टू पे मिथाइल है, टू मिथाइल, तीन carbon है, propanal, P R O P A N A L, propanal. Al क्यों आया है ये, क्योंकि ये Aldehyde है। टू मिथाइल क्यों आया, क्योंकि टू पे साइड चेन थी, तो टू मिथाइल प्रोपेनल। एक और कंपाउंड देख लेते हैं इसी में हम, C H three C H C L C H two and C H O. ठीक है, तो नंबरिंग तो यहीं से होगी वन टू थ्री फोर, तो ये क्या थ्री क्लोरो, चार carbon है, butanal, B U T A N A L, three chloro butanal. ठीक है, तो ये हमारे पास क्या हो गया, Aldehyde के नेम हो गए, और फंक्शनल ग्रुप वगैरह क्या हो मैंने समझा दिया तुम्हें डिटेल में।